स्याद्वादनय षट् द्रव्य गुण पर्याय और प्रमाण का। जड़ कर्म चेतन बंधकारु कर्म के अवसान का। कह कर स्वरूप यथार्थ जग का जो किया उपकार है, उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है। वंदना शत बार है, वंदना शत बार है।
ॐ नमः सिद्धेभ्यः, ॐ नमः सिद्धेभ्यः, ॐ नमः सिद्धेभ्यः। नमो अरहन्ताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो वज्झायाणं, नमो लोये सव्वसाहुणं। मङ्गलं भगवान् वीरो, मङ्गलं गौतमो गणी, मङ्गलं कुन्दकुन्दार्यो, जैनधर्मोऽस्तु मङ्गलम्। सर्वमङ्गलमाङ्गल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनम्। नमः समयसाराय स्वानुभूत्या चकासते चित्स्वभावाय भावाय सर्वभावान्तरचिदे। आतम बने परमात्मा हो, शांति सारे देश में है देशना सर्वोदय महावीर के संदेश में।
वर्तमान चौबीस में नेमिनाथ भगवान की तीन तीन अपूर्व महामहोत्सवों की यह धरा, दीक्षा, केवल और मोक्ष कल्याणक। षटखंडागम का भी यही स्रोत रहा। आचार्य धरसेन देव की साधना भूमि रही। पुष्पदंत और भूतबली मुनिराजों की शिक्षा भूमि रही। जब जब भी गिरनार क्षेत्र ऊर्जयंत गिरी का उल्लेख सुनने पढ़ने में आता है तो एक बात ज़रूर जहन में आती है, न जाने कितनी कितनी श्रुत परंपरा की सक्रिय साक्षी यह भूमि रही। विचार आते हैं, आचार्य कुंद कुंद देव के चौरासी पहाड़ों की भी प्रेरणा भूमि यही होनी चाहिए, क्योंकि ससंघ जब वे यहाँ पधारे थे तब श्वेतांबर पक्ष के साथ जो भी वाद विवाद कथा हुई उसमें महाविजय पताका उन्होंने लहराई और जिसका साक्षी यहाँ का स्थापत्य है, सरस्वती देवी का साक्षात अवतार हुआ। अन्य लोगों के द्वारा जो ऊपर पहले टोंक के पास जो मान्यता है वही धरा कही जाती है। मुनि सुव्रतनाथ तीर्थंकर के सर्वाधिक समोशरण गिरनार जी में पधारे। ये भी एक सिद्धांत साक्ष्य हैं। कई ऐसी बातें हैं। पूज्य गुरुदेव श्री के तीर्थ काल में लेखन पद्धति का मानो उनके लिए लिपिबद्ध करने का गणधर तुल्य काम किया ब्रह्मचारी हरि भाई ने। भगवती आराधना का अनुवाद उन्होंने इसी सेसावन से किया। कमलेश भाई, भगवती आराधना का गुजराती में जो अनुवाद हैं वो यहीं आकर के रहे दो ढाई महीने और उसका पूरा गुजराती में अनुवाद उन्होंने यहीं इसी गिरनार जी से किया।
कहा भी ये भी जाता है, क्षत्र चूड़ामणि के जो रचनाकार वादीप सिंह सूरी, उनकी भी यह साधना भूमि रही। यहाँ तक कि आत्मानुशासन आत्मानुशासन की भी रचना भूमि, मतलब आप कितनी लाइन बंद प्रमेय हम आप लोग यहाँ प्रस्तुत कर सकते हैं। क्या आत्म साधकों की साधना भूमि, क्या मुनि सुव्रत और नेमिनाथ भगवान की देशना भूमि, जहाँ जहाँ भी देशना कीर्ति होवे वह क्षेत्र भी तीर्थ क्षेत्र कहलाते हैं। सिद्धत्व को जब कोई साधक प्राप्त करते हैं तब तो सिद्ध क्षेत्र तो कहलाते ही हैं, लेकिन देशना विहार भूमि, जहाँ तीर्थंकर भगवान विहारते होवे, विहरते हों, विहार भूमियाँ भी तीर्थ क्षेत्र कहलाते हैं। ऐसी धन्य धरा पर हम आप लोग आके बैठे हैं। नेमिनाथ भगवान के संदर्भ में तो कई ऐसे परिप्रेक्ष्य हो सकते हैं। प्रारंभ करें कि उनकी दीक्षा के लिए कोई महानिमित्त बना तो इसी धरा पर बना, तो वैराग्य का भी कहें, दीक्षा कल्याण का भी कहें। और अभी प्रातःकाल पौने बारह, बारह से जो साढ़े बारह, बारह चालीस तक जो हम आप लोगों ने व्याख्यान सुना आदरणीय देवेंद्र भाई का, सोनगढ़ में जो जिनेंद्र भगवान पधारे, उनके विचार बीजों का जो वपन कार्य है वो भी इसी धरा से हुआ। ये ऐतिहासिक तथ्य पूज्य बहन श्री के चित्त में, पूज्य गुरुदेव श्री के व्याख्यानों में जो सीमंधर भगवान के प्रति अहोभाव आया करते थे, उनके ऊपर ये मानो सोनगढ़ का ही, सोनगढ़ संकुलन का मानो गर्भ कल्याणक इसी धरा से प्रारंभ हुआ। ये हम आप लोगों ने आज प्रातःकाल सुना है। देखिए, अभी राजकोट में वहाँ पंद्रहवीं बार के और उन्नीसवीं बार के दो प्रवचनों की जो श्रृंखला है वो वहाँ निरंतर चल रहे हैं। कभी पंद्रहवीं बार, कभी उन्नीसवीं बार, अल्टरनेटिव जो भी पंद्रहवीं बार के कुछ एक प्रवचन बीच में, उम, अस्पष्ट हैं, इसलिए कभी उन्नीसवीं बार चलाते हैं। लेकिन दोनों का समन्वय साधते हुए समय सार का अब समय सार वैभव में सोलवा भाग और समय सार सिद्धि उन्नीसवीं बार में ग्यारहवा भाग चल रहा है। ये दोनों का ऐसा एक समन्वय बढ़िया चल रहा है।
तो उसमें जो विषय चल रहा है, मैं जो यहाँ आपके सामने विषय प्रस्तुत करना चाहता हूँ, उनतीस गाथाओं का विषय मैं आपके सामने रखूँगा। मेरे पास बड़ी मुश्किल से पैंतीस मिनट है। आप बिल्कुल निश्चिंत रहना कि मैं उन उनतीस गाथाओं की समग्र समुच्चय विषय वस्तु चाहें तो केवल और केवल पाँच मिनट में, और चाहें तो और पाँच दस दिनों में, पचास घंटों में हम आप लोग उसके बारे में घोलन कर सकते हैं। संक्षेप में इतना ही है कि समय सार ग्रंथ जो हैं, ये स्वपर भेद विज्ञान करते हुए अभेद आत्मविज्ञान की प्रसिद्धि का शास्त्र है। भेद विज्ञान में दो की आवश्यकता होती है, लेकिन भेद विज्ञान भेद विज्ञान तभी कहलाता है जब अभेद आत्मविज्ञान होता है। और ये समय सार शास्त्र जो हैं, ये मात्र भेद विज्ञान की कथा नहीं करता है, यह अभेद आत्मविज्ञान की उद्घोषणा करने वाला शास्त्र है। बहुत एकाग्रता से सुनिएगा, केवल पाँच सात मिनट के अंतर्गत ही मैं जीवा जीवाधिकार से लेकर के जो विषय मुझे लेना है वहाँ तक सर्व विशुद्ध ज्ञान अधिकार तक मैं संपूर्ण यात्रा संघ को लेके आना चाहूँगा। बहुत एकाग्रता से आप लोग सुनिएगा। मोक्ष प्रकाशक में चौथे अध्याय के अंतर्गत पंडित जी साहब ने एक वाक्य लिखा, सर्वप्रथम दुख दूर करने के लिए आपा पर का ज्ञान होना चाहिए। और इस सिद्धांत को मूलतः किसी ने हर श्वास में यदि जिया है तो आचार्य कुंद कुंद देव ने। कोई भी इसमें से ऐसा कोई अधिकार नहीं है जिस अधिकार में भेद विज्ञान की बात न होवे। पूर्व रंग अधिकार की गाथाएँ तो सचमुच में पूर्व रंग की ही हैं, अड़तीस तक की जो गाथाएँ हैं, जिनमें ऐतिहासिक छठी का लेख, छठवीं गाथा, जैन दर्शन का प्राण, अभी दो दिन पहले अभय जी भाई साहब ने बात कही थी, जैन दर्शन का प्राण, कैलाशन जी पंडित जी साहब बोला करते थे, वो प्राण वाली गाथा भी हम आप लोगों ने सुनी। चैतन्य राजा को जानना पहचानना वाली गाथा सत्रहवीं और अठारहवीं गाथा, आगे जाकर के अप्रतिबुद्ध वाली गाथाएँ जो उन्नीस बीस वाली जो गाथाएँ हैं, सर्वज्ञ भगवान ने जो उपयोग लक्षण आत्मा का कहा वो भी उन्हीं के इर्द गिर्द सारी बातें हैं।
आगे जाकर के निश्चय स्तुति से संबंधित 31, 32 और 33वीं तीन गाथाएं, और मैं एक शुद्ध मात्र अखंड प्रतापवंत भगवान आत्मा हूं और योग्य गुरु के द्वारा निरंतर समझाए जाने पर मुट्ठी में रखा हुआ सोना जैसे ख्याल में आवे वाली गाथा 38वीं गाथा, ये पूर्व रंग वाली गाथाएं। तो इनमें तो चैतन्य स्वभाव भगवान आत्मा का ही उसमें घोलन किया और मानो मोक्ष मार्ग के बीज वहां उन्होंने डाले। मैं आपको दूसरी गाथा केवल इशारा भर करके मैं सीधा 400 गाथाओं के बाद वाली जो गाथा है 412 नंबर की गाथा, मैं वहां छलांग मारना चाहता हूं। तो चार सभी स्वाध्यायी वर्ग हैं यहां सभा में जो भी बैठे हैं, स्व समय और पर समय वाली जो दूसरी गाथा, जिसका हार्द खोलने के लिए जितनी समर्थ पहली गाथा है, क्योंकि आचार्य ने वहां प्रतिज्ञा की है, स्वात्मनि परात्मनि च अनंत सिद्धांत संस्थाप्य, स्व में और अपने में और पर में अनंत सिद्धों की स्थापना करके पूज्य गुरुदेव श्री कहते हैं, જો આચાર્ય એમ કહે છે તારામાં એટલી લાયકાત છે કે તારામાં અનંતા સિદ્ધોની સ્થાપના અમે કરી શકીએ છીએ, हम कर सकते हैं, तुम में ऐसी योग्यता हमें दिखती है। ये पहली गाथा का हार दोनों ने ऐसा खोला। स्व समय और पर समय वाली जो गाथा है, वहां जो प्रकरण है, स्व समय वाला जो प्रकरण है, उसी को लेकर के 412 नंबर की गाथा में विषय को खोला है। थोड़ी मिनटों बाद, थोड़े क्षणों बाद हम आप लोग उसकी तरफ बढ़ते हैं आगे। पूर्व रंग में जिस प्रकार से चैतन्य स्वभावी आत्मा का रहस्य खोला, जीव और अजीव अधिकार के अंतर्गत उनचालीस से लेकर के अड़सठवीं गाथा तक के विषय में पूरा का पूरा जीव और अजीव का ही भेदविज्ञान वहां कराया, खास करके 50 से 55 वाली गाथाएं, जिनमें वर्णाद्यावा राग मोहादयोवा, इन सारे 29 भावों को पूज्य गुरुदेव श्री भी कहा करते थे कि ઓગણત્રીસ ભાવનો ઉકરડો। ये 29 भावों की जो स्वच्छता अभियान वहां उन गाथाओं में चला है, वही नींव है। इसको अपन कह सकते हैं 50 से 55 वाली गाथाएं मतलब समयसार की रीढ़ की हड्डियां हैं। यदि उन गाथाओं को समयसार में से निकाल दिया जाए तो जैसे तत्वार्थ सूत्र में से पांचवें अध्याय को निकाल दिया जाए तो तत्वार्थ सूत्र का कोई अस्तित्व ही नहीं रहे, उसमें भी उत्पाद व्यय द्रव्ययुक्तम सत, सद्द्रव्य लक्षणम तद्भाव अव्यय, इन तीन चार सूत्रों को यदि निकाल दिया जाए तो तत्वार्थ सूत्र की कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं बनती है, सत्ता ही नहीं रहती, अस्तित्व ही खतरे में चला जाता है। ठीक वैसे ही 50 से 55 नंबर की गाथाएं समयसार की, ठीक नियम सार की भी 50 से 55 वाली गाथाएं, गजब की बात है। प्रवचन सार में जो गाथाएं हैं ठीक वैसी की वैसी गाथाएं हैं, थोड़ा सा अंतर है बोलों में, यहाँ 29 बोल हैं, उसमें थोड़े से ज्यादा भी हैं नियम सार में। गजब का सारा प्रकरण, आचार्य एक ही आचार्य, एक ही अध्यात्म की परंपरा, लेकिन जो भेदविज्ञान की भावना उन्होंने उसमें अम, मतलब हम आप लोगों को घोल के दी है वो अलौकिक है। तो जीव अजीव अधिकार में जीव का और अजीव का भेदविज्ञान कराया। आगे जाकर के उनहत्तर नंबर से लेकर के वे ले जाते हैं हम आप लोगों को 144 नंबर तक की गाथा में, जिनमें अनादिकालीन एकत्व और ममत्व बुद्धि का पोस्टमार्टम जीव और अजीव अधिकार में किया, और रही सही बात जो थी कर्तृत्व और भोक्तृत्व बुद्धि से संबंधित, उस बीमारी को उन्होंने कर्ता कर्म अधिकार में से हटाया। केवल दो ही अधिकार में चार प्रकार की अज्ञानजन्य बुद्धियां खत्म हो गई। कर्ता कर्म अधिकार तो लाजवाब अधिकार, और ये जिस अधिकार की गाथा है सर्वविशुद्ध ज्ञान अधिकार की, जैसे एग्जाम में मेन सप्ली होती है, फिर सप्ली भर जाने के बाद बच्चे सप्लीमेंट्री पेपर लेते हैं। ये सर्व विशुद्ध ज्ञान अधिकार कुछ और नहीं है, ये बिल्कुल समझ लीजिए प्रवचन सार की चरणानुयोग सूचक चूलिका जैसा ही ये एक प्रकरण है, जो कि परिशिष्ट भी है आगे, लेकिन यहाँ जो गाथाएं हैं सर्वविशुद्ध ज्ञान अधिकार की, कर्ता कर्म अधिकार की ही विशेष विषय वस्तु को और इसमें खोला है। अकारक और अवेदक, जैसे 320 नंबर की गाथा में हम आप लोगों ने सुना है, आत्मा अकारक है और अवेदक। समग्र सर्वविशुद्ध ज्ञान अधिकार में उसके अलावा और कुछ है ही नहीं। तो कर्ता कर्म अधिकार में कर्तृत्व और भोक्तृत्व बुद्धि से पार भगवान आत्मा को अकर्ता स्थापित किया। रही थोड़ी बहुत बात थी अनादिकाल की पुण्य और पाप के संदर्भ में, सुख शांति और साता और कल्याण की भावना से होने वाले अज्ञान के जीव की बात पुण्य पाप अधिकार में उनसे भी चित्त को हटाया। और आगे जाकर के स्पष्ट कहते हैं, जितने भी ये आश्रवादिक भाव हैं, इन आश्रव भावों से तू भेदविज्ञान कर। आश्रव भाव, आश्रव अधिकार में आश्रव भावों से भेदविज्ञान कराते हुए आगे जाकर के वे भेदविज्ञान की पहली सीढ़ी, पहला पायदान चढ़ते हैं संवर अधिकार में। सबसे छोटा अधिकार, सबसे कम गाथाएँ, सबसे कम कलश और सबसे जोरदार अधिकार। मैं तो कहता हूँ, पूज्य गुरुदेव श्री जो कहा करते थे लिंडी पीपर वाला, समय सार का लिंडी पीपर वाला अधिकार मतलब संवर अधिकार, सबसे छोटा अधिकार। और उसको जितनी बार घिसो उतनी बार उसमें से वो चरपराहट बाहर निकले। भेद विज्ञान तह सिद्धा सिद्धा एकिल केचन, सारा अधिकार भेद विज्ञान के लिए ही समर्पित है। और भेद विज्ञान के लिए समर्पित उस संवर अधिकार के ऊपर कलश चढ़ाने का काम निर्जरा अधिकार ने किया, जो ज्ञानी को दृष्टांत के रूप में लेकर के ज्ञानी की हर पल की परिणति कैसी होती है, उसमें खास करके सप्त भयों वाला विषय और सम्यक दर्शन के आठ अंगों वाला विषय निर्जरा अधिकार में आया। वो भी भेद विज्ञान का ही अपूर्व अधिकार। अब आगे आया मोक्ष अधिकार। मोक्ष अधिकार में तो कहते हैं कि भाई हम देखिए, मोक्ष अधिकार में मोक्ष की बात नहीं है। क्या कहा? अधिकार मोक्ष का है, उसमें मोक्ष की बात ही नहीं है। कहते हैं हम मोक्ष क्या है वो नहीं बताएँगे, मोक्ष होता कैसे है वो प्रज्ञा छीनी के माध्यम से हम बताएँगे। वो भी भेद विज्ञान का ही अधिकार है। इस प्रकार से जीव अजीव अधिकार से मोक्ष अधिकार तक का सारा भेद विज्ञान का अधिकार। अभी देखिए, आदरणीय कमलेश भाई और भरत भाई इस परिवार की तरफ से उनके जो परिवार के ऊपर वरद हस्त रहे माता श्री रेवाबेन और गुरु के स्थान में जिनकी उंगली पकड़ करके वे चले आदरणीय लालचंद भाई, जिनके नाम से ये विधान मंडल का आयोजन किया है। आदरणीय लालचंद भाई का एक बहुत सुंदर बोल है कमलेश भाई, તત્વોમાંથી તત્વ તરફ જે જાય એને सम्यक सन्मुख કહેવાય। क्या कहा अशोक जी भाई साहब? तत्वों में से जो तत्व की तरफ निकल चल पड़ता है उसका नाम सम्यक सन्मुख है। नव तत्वों में छिपी हुई जो ज्योति उसे बतलाती, चिदानंद ध्रुव ज्ञायक घन का दर्शन सदा कराती। ये है तत्वों में से तत्व की तरफ जो जाता है उसका नाम सम्यक सन्मुख है। तू ज्ञान, पंडित जी साहब, पंडित जी साहब, रविंद्र जी पंडित जी साहब कहते हैं, तू गेयो ज्ञान में गेयों की भीड़ मत लगा। क्या कहा? तू ज्ञान में गेयों की भीड़ मत लगा, तेरा ज्ञान न जाने कहां खो जाएगा। तो इसलिए आचार्य को भी मानो ऐसा सूझा। आप गुरुदेव श्री का बिल्कुल पहला ही प्रवचन सर्वविशुद्ध ज्ञान अधिकार का सुनिए, उसमें गुरुदेव बोलते हैं, જીવ અને અજીવ અંગેનું અજ્ઞાન હતું એ જતું રહ્યું. બેઉ ભેગા થઈને આવ્યા હતા, છૂટા પડીને ગયા. दोनों એક હોકે આए थे, अलग अलગ હોકે ચલે ગએ. પછી કર્તા કર્મ તરીકે ભેગા થઈને આવ્યા, છૂટા પડીને ગયા. પુણ્ય પાપ તરીકે ભેગા થઈને આવ્યા, છૂટા પડીને ગયા. આશ્રવે આવ્યો અને આશ્રવે ગયો. અરે સંવરે આવ્યો અને સંવર પણ ગયો. સંવર કી ક્યા બાત કરેં, મોક્ષ પણ આવ્યો અને મોક્ષ પણ ગયો. પણ ये सर्व विशुद्ध ज्ञान, ये आया सो आया, फिर जाने का नाम ही नहीं लिया, उसका नाम सर्व विशुद्ध ज्ञान अधिकार है। क्या गजब की बात, अधिकार सर्व विशुद्ध अधिकार। गुरुदेव श्री बोलते हैं સમયસારનો હાચો અધિકાર તો આ અધિકાર છે। देखो भाव भाषण कैसा करा रहे हो। समयसार का सच्चा अधिकार, तो अधिकार मतलब ये अधिकार वाली बात नहीं, पुस्तकों में छपे हुए अधिकार की बात नहीं, तो अंदर में जो आत्माधिकार है ये सचमुच में सर्व विशुद्ध ज्ञान अधिकार है। तो गुरुदेव बोलते हैं આયો તો આયો તો છે પણ જશે નહીં, કૌલ કરાર છે। ये आया तो है, आए आया तो है लेकिन जाएगा नहीं, ऐसा यह सर्व विशुद्ध ज्ञान अधिकार। और इस सर्व विशुद्ध ज्ञान अधिकार का शंखनाद 308, 9, 10, 11, आत्मा का सर्वथा अकर्तापना, और उस अकर्तापने की सिद्धि के लिए सिद्धांत को ढाल बनाया, जीवो ही तावत आत्मनियमित परिणाम उत्पद्यमान जीव एव न अजीव, अजीवो ही तावत आत्म परिणाम उत्पद्यमानो अजीव एव न जीव। क्रमबद्ध पर्याय सिद्धांत को बनाया ढाल और सिद्धांत मूल में स्वीकार किया आत्मा तो अकर्ता है। असल में बात थोड़ी गहन बात है, गुरुदेव श्री के व्याख्यान आप लोग ध्यान से सुनिएगा। આત્મા અકર્તા છે એ પણ કહેવાની વાત છે, ખરેખર તો આત્મા તો જ્ઞાતા છે એમ સિદ્ધ કરવા માગે છે। अरे अकर्ता कहना ये भी उपचार की बात है। दया दान व्रत पूजा आदि का करता है ये तो बिल्कुल बाहर का व्यवहार, अंदर के भेद विज्ञान रत्नत्रय आदि का कर्ता करना कहना ये भेद उपचार, आत्मा आत्मा का कह वो कर्ता कहना ये अभेद उपचार, અને જ્ઞાયક તો જ્ઞાયક જ છે એમ અનુભવ એનું નામ સમયસાર। इस प्रकार से ये सारी अनुभव की कक्षा इस सर्व विशुद्ध ज्ञान अधिकार में बताई गई है। क्रमबद्ध पर्याय सिद्धांत के साथ वहां आत्म स्वभाव के अकर्तापने की सिद्धि की। देखिए 308 से ग्यारह तक सारी प्रस्तावना है, अकर्तापने की प्रस्तावना है, जबकि 308 से 11 तक का एक विषय पूरा होता है, फिर 308 के 308, 9, 10, 11, 12 से लेकर के 19 तक उन्होंने प्रस्तावना बांधी है और वो रहस्य खोला है, निष्क्रियो परम पारिणामिक, 320 नंबर की गाथा। फिर आगे एक प्रवाह चलता है, उसी प्रवाह में सारा का सारा विषय प्रारंभ होता है 390 से लेकर के 404 तक की गाथाएं। कितनी गाथाएं हो गई? 15 गाथाएं। उन 15 गाथाओं में बिल्कुल समझ लीजिए, मैं इस सभा से अपेक्षा रखता हूं, बिल्कुल वो विषय हम आप लोगों को ऐसा आत्मसात होना चाहिए। शास्त्र ज्ञान नहीं है क्योंकि शास्त्र कुछ जानता नहीं है, इसलिए शास्त्र अन्य है और ज्ञान अन्य। ठीक है साहब, हम मान, हमने मान लिया। आगे सुनो, शब्द ज्ञान नहीं है और शब्द कुछ जाने नहीं है, इसलिए शब्द अन्य है और ज्ञान। ठीक है, कोई बात नहीं। वर्ण, गंध, रस, स्पर्श वो भी ज्ञान नहीं है क्योंकि वे कुछ जानते नहीं हैं, इसलिए वे अन्य हैं और ज्ञान अन्य है। पांच गाथाएं उसमें आ गई। आगे जाके कहते हैं धर्म ज्ञान नहीं है, अधर्म ज्ञान नहीं है, आकाश ज्ञान नहीं है, काल ज्ञान नहीं है, क्योंकि वे कुछ जानते नहीं हैं, इसलिए ज्ञान अन्य है और वे सारे भिन्न हैं। देखिए दो पॉइंट समझ लीजिएगा अशोक भैया। इन 10-12 गाथाओं में, 15 गाथाओं का समूह है, इन 10-12 गाथाओं में दो प्रकार का भेद ज्ञान कराया। एक कराया पौद्गलिक द्रव्यों से भिन्न स्वभाव का चैतन्य का भेद ज्ञान, और छहों द्रव्य वे व्यक्त हैं और अव्यक्त स्वभावी भगवान आत्मा। एक बहुत गहरी बात मैं कहूं, यदि गुरुदेव श्री के प्रति जो अनन्य श्रद्धा होवे, आचार्य कुंद कुंद देव के प्रति अपार श्रद्धा होवे, तो बिल्कुल ये बात बिल्कुल टंकोत्कीर्ण हो जाए। अध्यवसान ज्ञान नहीं ये वाली जो गाथा है ना जगदीश भाई, એમાં ગુરુદેવશ્રીએ અર્થ કર્યો છે અધ્યવસાન ત્રણ પ્રકારના. મોહ રાગ દ્વેષાદિક ભાવો તો ખરા જ, દયા દાન પુણ્ય પાપના પરિણામો તો ખરા જ, ખરેખર તો ખરેખર તો ભેદરૂપ નિશ્ચય મોક્ષ માર્ગ પણ અધ્યવસાન છે. उस मोक्ष मार्ग की पर्याय से भी भेदविज्ञान कराया, और फिर भी यहां 412 नंबर की गाथा में जाके वे कहते हैं सुनो सुनो सुनो, सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्राणि मोक्ष मार्ग। आचार्य कुंद कुंद देव के पट्ट शिष्य ने तत्वार्थ सूत्र के शिरमौर शिलालेख की भांति सूत्र लिखा। आचार्य कुंद कुंद देव ने समय सार समाप्त होते समय वो वाली बात कही, 412 नंबर की गाथा। तो 390 से लेकर के 404 नंबर तक की गाथाओं में जो भेदविज्ञान का विषय का घोलन किया, उसको यहाँ लेकर के बहुत गहराई से 412 नंबर की गाथा में समझाया है। इसमें भी 5 बोल है, बहुत सुंदर बोल हैं। उनके आधार से हम आप लोग भेदविज्ञान की भावना, अपनी अपनी भेदविज्ञान की भावना हम आप लोग भाएं। इस मंगल भावना के साथ इस विषय को मैं प्रारंभ करता हूँ। 412 नंबर की गाथा है, यदि स्क्रीन के ऊपर आती हैं तो आप लोग गाथा बोल सकते हैं। मैं बुलवाता हूँ, सुनिएगा और आप लोग पाठ करिए। मोक्षपहे अपाणम, मोक्षपहे अपाणम, ठवेहितं चेव झायितं चेय, तथैव विहरणे चं, तथैव विहरणे चं, मा विहर सुवर्ण दवेसो। कली कली खिल जाए ऐसी अद्भुत गाथा, ऐसा अद्भुत संदेश। हिंदी छाया हरिगीतिका का पाठ हम आप लोग करते हैं। तू स्थाप निज को मोक्ष पथ में, ध्यान अनुभव तू से, उसमें ही नित्य विहार कर, न विहार कर पर द्रव्य में। कमलेश भाई, दो दिन पहले के प्रातःकाल के स्वाध्याय में पूज्य गुरुदेव श्री ने समाधि के दिन, समाधि के दिन जो सायंकालीन स्वाध्याय वहां लिया था नैरोबी का प्रवचन, उसमें गुरुदेव श्री ने एक बहुत मस्त बात कही, मजा आ गया सुन करके। उसके दूसरे दिन मैंने इसी गाथा के आधार से एक रूपक वहां प्रस्तुत किया था। ऐसा लगता है जैसे मानो नेमिनाथ भगवान राजुल से कह रहे हो, तू स्थाप निज को मोक्ष पथ में ध्या अनुभव तू उसे, मानो उनके मुख में से ये गाथा निकल रही हुए। समाधि के दिन जो व्याख्यान हुआ उसमें गुरुदेव श्री ने विदेहवास को स्मरण करते हुए फिर वहाँ से भरत क्षेत्र में कैसे आना हुआ सारी बात कह करके कि છેલ્લે પરિણામો વિચલિત થયા, અહીં આવી પડ્યા, ઉમરાળામાં જન્મ થયો। फिर बोले ઉમરાળામાં તો જન્મ થયો પણ ઓમ રહી ગયો, ऐसा बोले। और पाँच सात सेकंड तो बिल्कुल गहन गंभीर गुफा में मानो वे निकल पड़े। मतलब क्या संवेदना होगी, क्या संचेतना होगी, क्या अंदर का, अ, संवेदन उनका खुद का होगा। और बराबर उस दिन सुबह यही गाथा वहाँ चली, बल्कि पांच दिन पांच स्वाध्याय इसके ऊपर चले। बहुत गहन भाव इस मूल गाथा में, आचार्य की मूल टीका में भी भरे हुए हैं। देखिए मूल टीका में पढ़ता हूं। हे भव्य, स्वयं अर्थात अपना आत्मा अनादि संसार से लेकर अपनी प्रज्ञा के दोष से पर द्रव्य में राग देशादि में निरंतर स्थित रहता हुआ भी अपनी प्रज्ञा के गुण द्वारा ही उसमें से पीछे हटाकर उसे अति निश्चलता पूर्वक दर्शन ज्ञान चारित्र में निरंतर स्थापित कर। ये पहला बोल है गाथा का, तू स्थाप निज को मोक्ष पथ में, इतनी व्याख्या। इसका अर्थ करते हुए गुरुदेव श्री कहते हैं कि આમાં ભલે ને કહેવાનું છે मोक्ष पथ में, लेकिन दर्शन ज्ञान चारित्र रूप जो मोक्ष मार्ग है, निश्चय मोक्ष मार्ग है, એમાં સ્થાપિત કર એટલે તે મેં તે સ્વરૂપ જે આત્મદ્રવ્ય સ્વભાવ છે એમાં જ તારી દૃષ્ટિ થશે. તારી દ્રષ્ટિ તો થશે દ્રવ્ય સ્વભાવની, પ્રગટ થશે તને એ સાચા મોક્ષ માર્ગ. એટલે એમ કહેવામાં આવ્યું છે તું સ્થાપ નિજને મોક્ષ પથ में. मतलब दृष्टि द्रव्य की प्रगटता पर्याय की, आविर्भाव पर्याय का, द्रव्य स्वभाव तो निरंतर आविर्भूत ही है। एक बार तो गुरुदेव श्री इसमें ऐसा बोल गए कि દ્રવ્યને ક્યાં આવિર્ભૂત થવું છે, એ તો આવિર્ભૂત જ છે, वो तो आविर्भूत ही है, उसे कहाँ प्रकट होना है, उसे न अस्त होना है और न उसे कभी प्रकट होना है, वो है ही। लेकिन प्रकट पर्याय की अनादि की, जिस जो इस बोल में कहा कि प्रज्ञा के दोष से पर द्रव्य में जो राग देशादि में निरंतर स्थित रहता हुआ भी, जैसे अभी आप लोगों ने ख्याल होगा आप लोगों को, टेकचंद जी के विधान का एक संदर्भ, विधान में यहाँ संजय जी ने बात कही थी, बहुत उपाध्याय परमेष्ठी के प्रकरण में आता है कि यदि वक्ता को अपने वक्तव्य के संदर्भ में, अपने भाषण के संदर्भ में, अपनी बोली के संदर्भ में यदि उसे अहोभाव आता है तो समझ लेना चाहिए वो कहीं ना कहीं द्रव्य श्रुत की विराधना कर रहा है। लालचंद भाई के जो पिताजी थे अमरचंद जी साहब, अमरचंद जी साहब की चर्चा पूज्य गुरुदेव श्री के साथ जब हुआ करती थी तो अमरचंद जी ने गुरुदेव श्री को ये समाधि शतक की 19वीं गाथा से संबंधित एक बात कही थी। वो बहुत लंबी घटना है, मैं पूरी घटना नहीं सुनाऊंगा, लेकिन जिसमें ये कहा गया है, यत परै प्रतिपाद्यो हम यत परान प्रतिपादये उन्मत्त चेष्टितम इदम। मैं दूसरों को समझाऊं और दूसरा मुझे समझावे, मतलब मैं गुरु के पात्र हूं और मैं दूसरों के द्वारा दूसरों को समझाने के लिए मैं गुरु तुल्य हूं, अथवा दूसरों के द्वारा समझाने के योग्य मैं सत्पात्र शिष्य हूं। इस प्रकार की यदि चेष्टा में साधक होता है, भावलिंगी संत कह रहे उन्मत्त चेष्टितम इदम, ये मेरी मेरी उन्मत्तता है, ये मेरा पागलपन है, ये शास्त्राभिनिवेश है। अहम तो निर्विकल्प कहा, मैं तो एक निर्विकल्प हूं। गुरुदेव श्री ने उसको सिद्ध किया। तुझे यदि इस प्रकार के संकल्प विकल्प रहा करते हैं तो समझ लेना ये प्रज्ञा के दोष हैं। यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा शास्त्रम किम करिष्यति, लोचनाभ्याम विहीनस्य दर्पणः किम करिष्यति। शास्त्र तो है तेरे पास, लेकिन मान अभिमान और अन्य शल्य में यदि निमित्त बनाता है तो शास्त्र नहीं बल्कि शस्त्र है। अमित गति आचार्य ने बहुत सुंदर योगसार प्राभृत के अंत अंत के प्रकरण में एक बात लिखी, न जाने इस पंचम काल में शास्त्राभ्यासियों को शास्त्राभिनिवेश क्यों सताता है। क्या कहा, क्या शब्द डाला है? शास्त्राभ्यासियों को शास्त्राभिनिवेश क्यों सताता है? अपने को अंग्रेज समझते हैं। राजन भैया का पद आपको सबको याद है, हाँ, उसमें ये शब्द दिया है अमित गति आचार्य का। इसलिए भाई ये तेरी प्रज्ञा का दोष है। अभय जी भाई साहब, आप तो समाधि शतक उस दिन आए, आप दूसरे दिन के प्रवचन में गुरुदेव श्री ने कहा મોક્ષમાં પ્રકાશક જ્યારે રાજકોટમાં આ દામોદર શેઠના હાથેથી મને મળ્યું, ખાવું ગમે નહીં, પીવું ગમે નહીં, અરે ઓરવા જવું ગમે નહીં, સભા ભરાણી હોય, શાસ્ત્ર પ્રવચન આપવું નહીં ગમે. હું તો એક વખત વ્યાખ્યાન આપું આપીને બાજુમાં જઈને બેસતો અને એમાં ગળા ડૂબ થતો. મોક્ષમાં પ્રકાશક के बारे में बोला। और उससे कुछ साल पहले तो समयसार मिला हुआ है अठहत्तर में, तब तो उनकी क्या परिणति होगी विचार कीजिए आप।
इसलिए प्रज्ञा का दोष और प्रज्ञा का गुण, इसका भेदविज्ञान हमें करना चाहिए। शास्त्र अभ्यास ही अभ्यास में, बाह्य अनुष्ठान ही अनुष्ठान में, आयोजने प्रयोजनम न विस्मर्तव्यम। कहीं हमारे आयोजन मात्र आयोजन बने न रहें, उसमें प्रयोजन का सधना ही यदि शेष रह जावे तो कोई क्रिया जड़ થઈ રહ્યા શુષ્ક જ્ઞાનમાં કોઈ માને માર્ગ મોક્ષનો। एक बात सोचिए आप, मुझे एक भाई लालचंद भाई की, कमलेश भाई बोल बहुत बिल्कुल दिल को छूती है। हम कहते हैं ना कि हमारा क्षयोपशम अच्छा है, हमारा ज्ञान बहुत उगड़ा हुआ है, तो भाई श्री ऐसा फरमाते थे, प्रगट सामान्य उपयोग जो हैं, जो भी ज्ञान है अपना क्षयोपशम, प्रगट सामान्य उपयोग जो हैं, यदि तू उसे इंद्रिय ज्ञान में खतवता है, मतलब इंद्रिय ज्ञान के पक्ष में डालता है, तो याद रखना भेदविज्ञान થઈ न सके। प्रगट सामान्य ज्ञान के उपयोग को यदि तू इंद्रिय ज्ञान के खाते में डालता है तो याद रखना तुझे भेदविज्ञान नहीं होगा। और दूसरी गजब की बात ये कहते हैं, प्रगट सामान्य ઉપયોગને તો અતિન્દ્રિય જ્ઞાનમાં ખતવે છે તો યાદ રાખજે भेद વિજ્ઞાનની જરૂરત નથી। क्या कहना चाहते हैं? मतलब उस प्रगट ज्ञान की पर्याय को हम ले कैसे रहे हैं, किस एंगल से ले रहे हैं, जिसे पंडित टोडरमल जी साहब ने स्वभाव का अंश कहा। वो स्वभाव का अंश है। बादल छटे नहीं है, बादल सारे बिखरे हुए हैं, लेकिन सूरज अंदर छिपा हुआ है, उसकी जो आभा निकल रही है, उसकी कहीं ना कहीं किरण फूट रही है। अरे तू सूरज है, तू किरण नहीं है। वो जो है स्वभाव का अंश है। इस प्रकार से अपनी अपने ही प्रज्ञा के दोष को जो, जो पर समय प्रवृत्ति में लगा हुआ है, वो अपनी ही प्रज्ञा के गुण के माध्यम से, उसी को, भाषा देखिए आप, अपनी प्रज्ञा के गुण द्वारा ही वही उपाय है जिसे मोक्ष अधिकार में प्रज्ञा छीनी कहा, जिसे संवर निर्जरा अधिकार में भेद ज्ञान कहा। यही वाली बात, एक ही प्रवाह बिल्कुल पूर्व रंग से भेदविज्ञान का जो अपन ने शुरुआत में 10-15 मिनट देखा था, वही ये प्रमेय है। अति निश्चलता पूर्वक, अति निश्चलता पूर्वक। अरे मेरे ख्याल से आज ढाई, दो से ढाई बजे तक का जो प्रवचन था लालचंद भाई का, उसमें उन्होंने एक बात कही थी कि शुद्धोपयोग से संबंधित विकल्प भी मुनिराजों को कलंक से लगते हैं।
अरे हमें बोलना तो भाता नहीं, हमें मौन रहना भी भाता नहीं। वचन व्यवहार मात्र से जो अंतरंग की जो परितृप्ति है, अति निश्चलता पूर्वक दर्शन ज्ञान चारित्र में निरंतर स्थापित कर, अप्रतिहत वाली भावना है, निरंतरता। स्वामी जी इसका अर्थ मालूम क्या करते हैं? આત્મા નિરંતર છે ને તો તારી સ્થિરતા કેવી હોવી જોઈએ? अरे आत्म स्वभाव जब निरंतर है तो तेरी स्थिरता कैसी होनी चाहिए? वो भी तो निरंतर होनी चाहिए, वो भी तो अप्रतिहत अखंड धारा प्रवाह होना चाहिए ना। तो निश्चलता पूर्वक दर्शन ज्ञान चारित्र में निरंतर स्थापित कर तथा समस्त अन्य चिंता के निरोध द्वारा। देखिए, आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान की चिंता की बात तो जाने दीजिए, हमें धर्म करना है ये भी आध्यात्मिक चिंता है। आध्यात्मिक चिंता, जैसे युगल जी बाबूजी कहा करते थे, बस अन्य का तो मिथ्या दर्शन का स्वरूप क्या कहें। अब आत्मार्थी मुमुक्षुओं में भी एक नया, हम्म, समझ लीजिए, एक मिथ्या दर्शन का रूप धारण करने लगा है कि मुझे सम्यक दर्शन प्राप्त करना है, इसी का नाम मिथ्या दर्शन है। पूरी बात सुनना, पढ़ना, बाबूजी को सुनना तो समझ में आएगा आपको। हाँ, मतलब द्रव्य स्वभाव भाव की जो दृष्टि है वह न रहे। अरे हर आत्मा में तो ज्ञान है, लेकिन धन्य है वे जीव जिनके ज्ञान में भी आत्मा है। वो वाली बात है ये। तो चिंता, अन्य चिंता के निरोध द्वारा अत्यंत एकाग्र होकर दर्शन ज्ञान चारित्र का ही ध्यान कर, चारित्र ज्ञान रत्नत्रय स्वभावी भगवान आत्मा का ही ध्यान कर, अंदर स्वरूप में गुण होने की सारी जो प्रक्रिया है स्थापित कर, ध्यान कर, तथा समस्त कर्म चेतना और कर्म फल चेतना के त्याग के द्वारा शुद्ध ज्ञान चेतना में होकर दर्शन ज्ञान चारित्र को ही चेत अनुभव कर। देखिए, एक स्वाध्याय के हिसाब से मैं एक चिंतन बिंदु आपको केवल देता हूं। 230 नंबर का जो कलश है, अनुष्टुप छोटा सा कलश है, जबकि आर्या छंद है, उस छोटे से कलश में, कलश की टीका में 148 बोल आते हैं, अमृत चंद्राचार्य देव ने लिखे हैं। वो कर्म फल चेतना से संन्यास की भावना वाले सारे बोल हैं। पूज्य गुरुदेव श्री के 15वीं बार में 20 प्रवचन है, 20 प्रवचन उस 148 बोलों के ऊपर, मतलब 20 20 25 25 दिन तक उन 148 बोलों को गुरुदेव श्री ने चलाया, एक एक भंग को पढ़ा, एक एक भेद को पढ़ा उन्होंने, नाम कर्म के तिरानवे के तिरानवे एक एक बोल को पढ़ा। ये सच में भेदविज्ञान की पराकाष्ठा है।
और ऐसा ही गहन स्वाध्याय, ऐसा ही मंथन हम आप लोगों के जीवन में होना चाहिए। सचमुच में समय सार की अवगाहना करना यदि सीखें तो पूज्य गुरुदेव श्री के पास से हमें सीखना चाहिए। ये अजब गजब की उपलब्धि इस पंचम काल में हम आप लोगों को हुई है। समय सार के रस को पीना कैसे, परोसना कैसे, खुद झूमना कैसे, और सभा भी उस समय सार के रस में झूमती हुए होवे, ऐसा ये समय सार का जो रसास्वाद है उसकी गंगा यदि बहाई है तो सचमुच में ये आचार्य कुंद कुंद के लघुनंदन पूज्य गुरुदेव श्री ने बहाई है। इसलिए इसका हमें बहुत बहुत अंदर में अहोभाव आना चाहिए। इस विषय को, इसी प्रकरण को आगे के बोलों के माध्यम से जो इसके उपसंहार स्वरूप हैं, बल्कि एक चेत वाला जो बोल है पूरा का पूरा चारित्र का बोल है। समस्त कर्म चेतना और कर्म फल चेतना के त्याग के द्वारा शुद्ध ज्ञान चेतना में होकर दर्शन ज्ञान चारित्र को ही चेत अनुभव कर तथा द्रव्य के स्वभाव के वश से प्रतिक्षण जो परिणाम उत्पन्न होते हैं उनके द्वारा दर्शन ज्ञान चारित्र में ही विहार कर तथा ज्ञान रूप को एक को ही अचलतया अवलंबन करता हुआ जो ज्ञेय रूप होने से उपाधि स्वरूप हैं, ऐसे सर्व ओर से फैलते हुए समस्त परद्रव्यों में किंचित मात्र भी विहार मत कर। विहार कर और विहार मत कर, यह अस्ति नास्ति से संबंधित जो मार्मिक बोल हैं, ये अंतरंग की शुद्धोपयोग की शुद्धात्मा विमुख परिणाम रूप स्वरूप स्थिरता की दशा उसकी तरफ इंगित करते हैं। इस प्रकार यह अलौकिक गाथा 412 नंबर की गाथा, इसके बाद जो 413वीं गाथा, 14वीं गाथा, दो जो गाथाएं द्रव्यलिंग और भावलिंग से संबंधित जो गाथाएं हैं, सारे प्रकरण हैं। और इस प्रकार से एको मोक्ष पथो यएष नियतो द्रग्यप्ति वृत्त्यात्मकस्तत्रैव स्थितिमेति यस्त मनीषम ध्यायेच तम चेतिति। इस प्रकार से इस गाथा का हम आप लोगों ने रसास्वाद किया। इसी के साथ मैं विराम लेता हूँ। ओम नमः सिद्धेभ्यः।
निज निधि निज में बताई यह अनंत उपकार है। उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है, वंदना शत बार है, वंदना शत बार है। हे जिनवाणी भारती तो ही जपो दिन रैन। जो तेरी शरणा गहे सो पावे सुख चैन। जावाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक। सोवाणी मस्तक नवो सदा देत हो ढोक, सदा देत हो ढोक।